इस मॉड्यूल में हम सब फाइलम क्रस्टेशियंस की फीडिंग और digestion प्रोसेस को डिस्कस करेंगे। क्रेफिश जो है, अगर इसका हम फूड देखें तो ये डिपेंड करते हैं दूसरे स्मॉलर Invertebrates पर। प्लांट मैटर भी खा सकते हैं, स्केवेंजर्स भी हैं, डेड एनिमल्स को भी और डाइंग एनिमल्स को भी एज अ फूड ये यूज़ कर सकते हैं। अब इनकी फोरगट जो है उसमें जो स्ट्रक्चर्स इंक्लूडेड हैं, that is a big and large stomach, वो पार्ट, इसके बाद जो है part of which is specialized for grinding also. इस digestion के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के ग्लैंड्स मौजूद हैं जिनको हम कहेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। ये डाइजेस्टिव ग्लैंड्स क्या करेंगे? ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स को सिक्रीट करेंगे जो फूड के ऊपर एक्ट करके उसको स्मॉलर पार्टिकल्स में कन्वर्ट कर देंगे और अब वो जो smaller particles after digestion they will be used as absorbed products of the digestion. Mid gut जो है एक्सटेंड्स फ्रॉम the stomach और उसको हम कहेंगे इंटेस्टाइन। और थर्ड पोर्शन जो है वो है हाइंड गट। हाइंड गट इसके अंदर सबसे शॉर्टेस्ट पोर्शन है। Hind gut that ends at the anus and is important for water and salt regulation. Crustaceans में फूड जो है that normally enters through the mouth, वहाँ से फिर ये चला जाएगा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में। अब डिपेंड करता है स्पीशीज़ के ऊपर कि उसके अंदर कौन-कौन से स्ट्रक्चर मौजूद हैं। कुछ ऐसी स्पीशीज़ भी हैं जिनके अंदर गैस्ट्रिक मिल प्रेजेंट है near the beginning of the digestive tract that is used for grinding the hard food particles into the smaller one. अब इस डायग्राम से हम इजीली देख सकते हैं कि इसका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो किस तरह से पिक्टोरियल शो किया हुआ है। माउथ, माउथ के बाद जो देखें फोरगट, फोरगट में ये है इसका स्टमक, स्टमक के बाद जो है इसमें है मुख्तलिफ ये डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, फिर इसके अंदर है ये मिड गट, मिड गट है इसकी लॉन्ग इंटेस्टाइन, थर्ड है इसमें हाइंड गट, हाइंड गट जो है this ends into the anus. तो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स जो हैं this normally act upon the food to be taken by the mouth. तो so foregut, midgut, hindgut, this is the main division of the digestive system of the body. और फीडिंग के लिए स्मॉलर एनिमल्स जो कि लाइव भी हैं डेड भी हैं, they can be used as a food.